आज बनाएंगे सबके फेवरेट आलू के पराठे एकदम धावा इस्टाइल फूले फूले पराठे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और आ बेशन जरूर डाले और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेंगे इसी के साथ यहां पड़ जाएगा नमक आधा चमच या अपने स्वाधनुसार सबसे पहले हम आटे में यह जो हमने नमक और बेशन मिलाया है इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ अटा लगाना है नाहीं ज्यादा सक्त और नाहीं ज्यादा मुलायम कचोड़ी हो या हो भरवा पराठे इनके लिए आटा थोड़ा सौफट ही लगा जाता है इससे पराठे बनाते टाइम पराठे हमारे एकदम फूले फूले बनेंगे और बिल्कुल भी नहीं फटेंगे अच्छे से मसलते हुए घी को इसमें मिक्स कर लेंगे और ये देखिए आठा हमारा एकदम बढ़िया यहां पर लख्ये तयार हो गया है अब इसे पांच मिनिट के लिए ढख्ये छोड़ देते हैं और पराठा बनाने के लिए आलू का मसाला तयार कर लेते हैं तो यहां पर म में गुठिया नहीं रहती आप चाहें तो इन्हें मैशर से मैस भी कर सकते हैं अब यहां पर हम कुछ मसाले मिला लेते हैं तो यहां पर मैंने एक चमच लाल मिर्च पॉडर और एक चमच धनिया पॉडर डाले हैं इसी के साथ इसमें आदा चमच जीरा डालेंगे आप यहा कोट कर या कदू कस करके भी डाल सकते हैं फिलेवर के लिए यहां पर मैंने थोड़े से आजवाईन के पतों को बारिक काटके डाली है इसकी जिए आधा चमच गवड़ हतेली पर हलका सा रगड के भी डाल सकते इह आप इसके अलाबा से आप अज्दम गुलें और यहां प हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे जिससे ही हाथ पर चुपके न आप आलू का मिश्रन हतेली पर रखेंगे हतेली पर इसे गुमाते हो हम इसे गैंद की तरह एकदम गोल बना देंगे हम जब धावाई स्टाइल पराठे बना रहे हैं अब यहाँ पर हम पराठे बना लेते हैं तो पराठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यह आटा लिया है आप जैसे पराठे बनाना चाहते हों उतना आटा यहाँ पर ले सकते हैं वैसे आलू के पराठे थोड़े मिडियम साइज के ही अच्छे लगते हैं नाहीं ज़्यादा मोटे और नाहीं ज़्यादा पतले अब चकले पे ठोड़ा सा सूखा आटा डाल कर आटे को हम थोड़ा सा फैला लेंगे इसे फैलाने के बाद इसमें आलू के मसाले वाली बॉल रखेंगे और इसे अच्छे से उंगलियों से बंद कर देंगे इसके उपर जो एक्स्ट्रा आटा है इसे हटा देंगे फिर से चकले पे थोड़ा सूखा आटा लगाएंगे और इसके बाद इसे उंगलियों से इस तरह थोड़ा सा फैलाएंगे जिससे आलू का मसाला इसमें एकदम बराबर चारो तरफ अच्छे से फैल जाए फिर इसे हलके हाथ से बेलन से बेल लेंगे आप बिल्कुल इसी तरीके से पराठे बनाएंगे तो आपके पराठे भी कभी नहीं फटेंगे और एकदम फूले फूले बनेंगे और देखिए बेलन से हमने पराठे को अच्छे से बेल लिया है और अब आप देखिए पराठा कहीं से भी नहीं फटा है हमने जो इसमें आलू का मसाला डाला है वो भी पाहर से ही अच्छे से दिख रहा है इस पराठे को अलग प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह हम दूसरा पराठा भी बना के तैयार कर लेते हैं पहले लोई को इस तरह थोड़ा सा फैलाएंगे चकले पर इसके बाद इसमें आलू के मसाले वाली बॉल रखेंगे और इसे उंगलियों से अच्छे से बंद करेंगे इसे बंद करने के बाद इसमें जो उपर एक्स्ट्रा आटा निकलेगा उसे उंगलियों से इस तरह हटा देंगे फिर से चकले पे सुखा आटा लगाएंगे और इसे थोड़ा सा उंगलियों से इस तरह फैला लेंगे जिससे मसाला इसमें चारो तरफ अच्छे से फैल जाए फिर इसे हलके हाथ से बेलन से बेल लेंगे बहुती आसानी से ये बनकर तयार हो जाते है गर्मा गर्म आलू के पराठे किस-किस को पसंद है एक बार कमेंट्स करके जरूर बताएं तो लीजिए हमारा ये पराठा भी बनकर तयार हो गया है आप तवे को गैस पे गरम होने रख देंगे और जब तवा अच्छा गरम हो जाएगा पराठे को तवे पे डाल देंगे गैस को यहाँ पर मीडियम ही रखेंगे और जब इसका हलका कलर चेंज होने लगेगा पराठे को पलट देंगे इसके बाद जब ये नीचे से थोड़ा सिखने लगेगा इसके जो उपर की सतय है उस पर घी लगा देंगे आप घी की जिगा तेल भी लगा सकते हैं लेकिन घी से पराठे वगर अब बहुत अच्छे बनते हैं और घी लगाने के बाद इसे हलके हाथ से करची से पलट देंगे देखिए एकदम फूला फूला हमारा पराठा बना है आप इसकी दूसरी साइड पर भी थोड़ा घी लगा देते हैं और इसे वापस करची से पलटेंगे आप यहाँ पर थोड़ी देर के लिए गैस को यहाँ पर स्लो कर लीजिए और स्लो गैस पर इसे अलटते पलटते हुए हलका दौनो तरब से सुनहरी जब तक नहीं हो जाता तब तक इसे सेकेंगे करची से इसे बीच बीच में दवाते रहेंगे और देखिए पराठा हमारा यहाँ पर सिक्कर तयार है इसी तरह हम दूसरा पराठा भी सेक लेते हैं पराठा जब एक तरब से हलका सिख जाएगा इसे पलट देंगे और इसके ओपर फिर हम घी लगा लेंगे और देखिए सारे पराठे एकदम फूले फूले बनकर तैयार हो रहे हैं अपस इसे भी पलट देंगे और दूसरी तरब भी इसी तरह हम हलका हलका घी लगा लेंगे घी लगाने के बाद गैस को हम फिर से स्लो करेंगे और इसे स्लो गैस पर ही अलटते पलटते हुए एकदम खस्ता पराठा यहां पर बना कर हम तयार करेंगे तो लीजिए हमारा ये पराठा भी सिक्के तयार हो गया है अब इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं आप एक बार इस तरह से आलू के पराठे बना कर देखिए आपके पराठे कभी नहीं फूटेंगे ऐसे ही एकदम फूले फूले पराठे बनेंगे अब आप इसे चाहे मक्षन के साथ खाएं य जोर सब्सक्राइब करें थैंक यू